इस वक्त की बड़ी सियासी दस्तक देती खबर सबसे पहले आपको बताते हैं इस समय प्रधान मंत्री आवास पर एक बेहद एहम बैठक चल रही है इस बैठक में प्रधान मंत्री हैं उनके साथ ग्रे मंत्री हैं बीजेपी अध्यक्ष जेपी नडड़ा हैं महासचुर बीयल संतोष हैं पिजले दो घंटे से ज्यादा समय हो गया है इस बैठक साथ लोक कल्यान मार्ग यानी प्रधान मंत्री आवास पर चल रही है इस बैठक को लेकर खबर हैं कि चर्चा बीजेपी संगठन और सरकार में फिर बदल को लेकर हो रही ये बड़ी बैठक जो प्रधानमंत्री आवास पर लगातार चल रही है उसमें चर्चा किस बात को लेकर हो रही है इसे लेकर खुब कयास भी है क्या संगठन में बदलाव के लिए केवल यहाँ पर चर्चा चल रही है या फिर सरकार में भी बदलाव की चर्चा चल रही है क्या कुछ फेर बदल देखने को मिल सकता है या फिर संगठनात्मक फेर बदल ही होगा केबल हमारे साथ हमारी समधाता पॉलमी साहज समझ जोड रही है पॉलमी क्या खबरे हैं दो घंटे से ज्यादा का समय अब होने को आया है क्या समझें हम इस बैठक से क्या है इसकी अजेंडा पे पॉलमी आवाज आ रही है आपको पॉलमी तक हमारी आवाज जा नहीं रही है अभी लेकिन प्रधान मंत्री के आवाज पर ये बैठक जो चल रही है उसमें जो चार चेहरे हम आपको दिखा रहे हैं ये वही चार चेहरे हैं जो पिछले दो घंटे से मंथन कर रहे है साथ लोग कल्यान मार्क पर प्रधान मंत्री अमरिका दोरे से लोट कर आए उसके बाद से दरसल अजेंडे पर कई चीज़ें हो सकती हैं लेकिन चुकि 2024 का चुनाव सर पर है उससे पहले इस साल जो विधान सभा चुनाव होने है उसके लिहाज से क्या कुछ संगठनात्मक परिवर्तन हो सकते हैं क्या उस बाबत ये चर्चा चल रही है और अगर हाँ वैसे परिवर्तन होने हैं तो वो किस हिसाब के नजर आ सकते हैं हम अपनी संभादाता के पास जाकर उनसे बात करने का प्रयास करेंगे जैसे ही इसके बारे में जानकारी या फिर ये बैठक खत्म होती है हम इस बैठक के बारे में आपको विस्तार से सारी जानकारी देंगे लेकिन अब